Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर के आया हूँ। आज मैं आपको बताऊंगा कि Zebra blinds कैसे assemble करते हैं या कैसे बनाते हैं। तो हमने ये फैब्रिक कटिंग कर लिया है और मैं आपको दिखाता हूँ इसके लिए क्या-क्या चीज़ की ज़रूरत है। एक तो फैब्रिक चाहिए, फिर ये रोलर की कंट्रोल यूनिट चाहिए जो कि हमने रख लिया है। फिर हमें चाहिए ये टॉप चाहिए जैसे रोलर ब्लाइंड्स में होता है। उसके बाद फिर हमें इसके लिए बॉटम चाहिए। Zebra blinds में बॉटम में दो लेयर होता है, एक राउंड से जो घूमते हैं और एक जो नीचे होता है वो। तो ये राउंड वाला भी ये हो गया एंड ये पैलमेट्स हो गया। इसमें एक एक्स्ट्रा एडवांटेज होता है, इसके अंदर पैलमेट्स भी होती है। ठीक है, ये हमारा फैब्रिक कट के रेडी हो गया है। अब मैं आपको बताऊंगा कि कैसे assemble करते हैं। तो जैसे रोलर ब्लाइंड्स में ग्रीन टेप के सहारे हम इसको अटैच करते हैं बॉटम और टॉप को, उसी तरीके से इसमें भी होता है। तो ये हमारा टॉप हो गया और ये हमारा पैलमेट्स हो गया। ये पैलमेट्स के ऊपर फैब्रिक अटैच किया जाता है, वो फैब्रिक हो गया इसमें और बॉटम हो गया। तो अभी मैं आपको बॉटम दिखाऊंगा। ये रहा बॉटम, इसके दोनों ऊपर और नीचे वाला लेयर दोनों ही हो गया। अब हम क्या करेंगे कि ग्रीन टेप को हम बॉटम से अटैच करेंगे, जो कि हमने पहले स्टेपल करके फैब्रिक के अंदर अटैच कर दिया हुआ है। अब हम ऊपर का जो टॉप है, इस टॉप के साथ इसको अटैच करेंगे। तो आप देख सकते हैं इसके अंदर भी जो ग्रूव होता है, ये ग्रीन टेप इस ग्रूव के अंदर चला जाता है। तो हम इसको काफ़ी केयरफुली होकर के हम इसको इसमें लगाएंगे। ये हमने लगा दिया हुआ है और आराम आराम से इसको करके लगाएंगे, कहीं ऐसा ना हो कि चैनल्स के किनारे से हमारा फैब्रिक फट जाए। तो इन चीज़ों का हमें ध्यान रखना होता है। तो मैं इसको आराम आराम से लगा रहा हूँ और ये हमारा बॉटम टॉप लग चुका है। ये हमारा टॉप लग रहा है और टॉप हमारा लग चुका है। अब हम इस टॉप में इस फैब्रिक को रोल कर लेंगे। जैसे हम रोल करेंगे तो क्या होगा, फैब्रिक हमारा थोड़ा छोटा हो जाएगा, फिर हमें बॉटम लगाने में आसानी हो जाएगी और इसके कंट्रोल यूनिट को भी लगाने में आसानी हो जाएगी। तो हम आराम आराम से इसको रोल कर लेते हैं और रोल करने के बाद जो ऊपरी हिस्सा होता है टॉप का, जो पैलमेट्स का, एक सिरा हम इसमें अटैच करते हैं। इसमें भी हमने ग्रीन पट्टी लगा करके, आ, इसमें ग्रीन नहीं सॉरी वाइट है, तो वाइट पट्टी लगा करके हमने पहले ही तैयार कर रखा है और ये हमारा लग चुका है। एंड अब हम पैलमेट्स के अंदर ये इसकी कंट्रोल यूनिट को फिक्स करेंगे।
ये हमारे दो स्क्रू का जगह होता है, जो दो स्क्रू के सहारे स्क्रू ड्राइवर से हम पेच से इसको टाइट कर देते हैं और इसको इसमें अटैच कर देते हैं। तो ये आप देख सकते हैं ये हमारा अटैच हो चुका है। अब हम इसमें जो कंट्रोल यूनिट होता है वो कंट्रोल यूनिट को टॉप में लगा करके और इसको हम अटैच कर देंगे। और ये हम जो जेब्रा का टॉप है वो कंट्रोल यूनिट में हम ये अटैच कर देते हैं और ये देख सकते हैं ये हमारा अटैच हो चुका है। अब हम अपोजिट साइड वाला जो कंट्रोल यूनिट है इसको अटैच करेंगे। ये आप देख सकते हैं ये हम इधर आ गए और इसको भी रोलर को टॉप को फंसा करके और इसकी स्क्रू को हम टाइट कर देंगे। ये हम स्क्रू ड्राइवर से इसको टाइट कर देते हैं और ये हमारा दोनों साइड का कंट्रोल यूनिट लग गया है और ये हमारा ब्लाइंड्स बन के रेडी हो गया है। अब हमें इसमें बॉटम अटैच करना है। तो बॉटम के जो सबसे नीचे वाला जो चक्री होता है वो चौकरी को लगाएंगे और चक्री लगा करके हम बॉटम को अटैच करेंगे। इसमें प्लास्टिक की एक पुल्ली सी होती है, इस पुल्ली के सहारे हम इसको अटैच कर देते हैं। इसे भी काफ़ी केयरफुली होकर लगाना होता है। जो प्लास्टिक की पुल्ली होती है इसको ध्यान से करना होता है, कई बार ये टूटने का भी डर होता है। तो ये हमने लगा दिया हुआ है। ये हमारा बॉटम जेब्रा का लग के रेडी हो गया है। अब मैं इसको आपको ऑपरेट करके दिखाऊंगा। ये हमारा इस चैन के सहारे हम इसको ऑपरेट कर रहे हैं। ये हमारा blind बन के रेडी हो गया है। लास्ट वीडियो में मैंने आपको दिखाया था कि Zebra blind इंस्टॉल कैसे करते हैं। अगर आपको पता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं पता है तो हमारे पीछे का वीडियो देख सकते हैं। और इससे रिलेटेड मैं हर टेक्निकल वीडियो जो मैं अपने चैनल पर अपलोड करते रहता हूँ। किसी भी टाइप की और आपको किसी चीज़ की रिक्वायरमेंट हो तो आप मुझे कमेंट्स करके किसी भी वीडियो को का डिमांड कर सकते हैं। Thanks for watching.